अब यह जो सूत्र है वामी, यह कहता है कि भले ही कोई शब्द नित्य स्त्रीलिंग हो, ठीक है, और वह दीर्घ ईकारांत और दीर्घ उकारांत शब्द हो, और उसके स्थान पर उस दीर्घ ई और दीर्घ ऊ के स्थान पर इयंग और उवंग आदेश भी होने वाले हों, उसके बावजूद उनकी नदी संज्ञा हो सकती है, लेकिन वह विकल्प से होगी। विकल्प का मतलब है एक बार होगी एक बार नहीं होगी। तो इस तरह से जहाँ पर वामी विकल्प से नदी संज्ञा कर देगा वहाँ पर दो रूप बन जाएंगे, एक नदी संज्ञा होने के पक्ष में और दूसरा नदी संज्ञा नहीं होने के पक्ष में, क्योंकि जहाँ पर ने यंगुमंग स्थानावस्त्री ये सूत्र निषेध कर देगा वहाँ पर नहीं होगी तो वहाँ पर रूप दूसरा बनेगा, और जहाँ पर वामी विकल्प से वहाँ नदी संज्ञा कर देगा तो वहाँ पर रूप दूसरा बनेगा। अब वामी सूत्र की भी कुछ कंडीशंस हैं, वो भी हर जगह विकल्प से नदी संज्ञा को उपस्थापित नहीं कर सकता। वो ये कह रहा है कि स्त्री शब्दम वर्जयित्वा, स्त्री शब्द को छोड़ करके, जैसा कि ने यंगुमंग स्थानावस्त्री ने भी कहा था, स्त्री शब्द को छोड़ करके इयंग और उवंग के स्थान पर, ठीक है, मतलब इयंग और उवंग जो स्थानीय है नित्य स्त्रीलिंग शब्द के, यू माने ई और उ, ई और उ, ये नित्य स्त्रीलिंग शब्दों में यदि अंत में ई और उ आएगा तो उनकी नदी संज्ञा हो जाएगी, और इस ई के स्थान पर इयंग और इस उ के स्थान पर यदि उवंग होने भी वाला है, लेकिन इस इयंग और उवंग के बाद भी कोई एक प्रत्यय लगा है, उस प्रत्यय का नाम है आम। ये प्रत्यय षष्ठी बहुवचन में बनता है, ngस ओस आम, ठीक है, बालकानाम, रामाणाम, बालिकानाम। तो उसी प्रकार यदि कोई नित्य स्त्रीलिंग शब्द है और उसके अंत में दीर्घ ई और दीर्घ ऊ भी आता है, और उस दीर्घ ई और ऊ के स्थान पर इयंग और उवंग आदेश भी होने वाले हैं, और उसके बाद ने यंग उवंग स्थानावस्त्री उनका निषेध कर देता है, लेकिन यदि उसने इयंग और उवंग के बाद आम प्रत्यय लगता है, मतलब कि षष्ठी बहुवचन में यदि वह रूप आता है, तो वहाँ पर वामी सूत्र इसके लिए विकल्प से नदी संज्ञा की उपस्थिति करवा देता है। और इस तरह से स्त्री शब्द के षष्ठी बहुवचन में दो रूप बन जाते हैं। जब नदी संज्ञा होगी तो बनेगा श्रीणाम, क्योंकि श्री शब्द के बाद नदी संज्ञा हो जाने के बाद उसमें ह्रस्व नद्यापो नुट से नुट का आगम हो जाएगा और श्रीणाम बनेगा, और जब नदी संज्ञा नहीं होगी तो बनेगा श्रियाम। उसी प्रकार दीर्घ उकारांत में जब नदी संज्ञा होगी तो बनेगा भ्रूणाम, और जब नदी संज्ञा नहीं होगी वामी से तो भ्रुवाम। तो वामी जो सूत्र है यह विकल्प से षष्ठी के बहुवचन में आम प्रत्यय के परे होने पर इयंग और उवंग के स्थानीभूत ई और उ अंत वाले नित्य स्त्रीलिंग शब्द की विकल्प से नदी संज्ञा करता है।
विकल्प से नदी संज्ञा करने वाला अंतिम सूत्र है गीति ह्रस्वश्च। अब इस सूत्र को समझने से पहले हम परिस्थितियों को समझ लेते हैं। स्त्रीलिंग शब्द मुख्य तरह, मुख्य रूप से दो प्रकार के हो सकते हैं। एक तो वे शब्द जो नित्य स्त्रीलिंग शब्द हैं, जो कभी भी जिनका लिंग परिवर्तन नहीं हो सकता, वे स्त्रीलिंग शब्द। और दूसरे स्त्रीलिंग शब्द वे हैं जो वर्तमान में तो स्त्रीलिंग हैं, लेकिन आगे उनमें लिंग परिवर्तन भी हो सकता है। जैसे श्रेयसी शब्द है, वह स्त्रीलिंग शब्द है, लेकिन जब उसका बहु शब्द के साथ समास हो जाता है तो बहुश्रेयसी शब्द पुल्लिंग बन जाता है। तो ऐसे शब्द जो नित्य स्त्रीलिंग हैं और दूसरे वे शब्द जो वर्तमान में स्त्रीलिंग हैं। पुनः इनको दो भागों में हम विभाजित कर सकते हैं। एक तो वे स्त्रीलिंग शब्द जो दीर्घ ईकारांत और दीर्घ उकारांत हैं, दूसरे वे स्त्रीलिंग शब्द जो ह्रस्व इकारांत और ह्रस्व उकारांत हैं। ठीक है, अब इसको समझते हैं सूत्र को। हमने अभी तक ये जाना है कि जो दीर्घ ईकारांत और दीर्घ उकारांत स्त्रीलिंग शब्द हैं उनकी यूस्त्राख्यो नदी से नदी संज्ञा हो जाती है, लेकिन जो ह्रस्व इकारांत शब्द हैं और ह्रस्व उकारांत शब्द हैं उनकी भी क्या नदी संज्ञा होती है? तो यह सूत्र वही कह रहा है कि हाँ, उनकी भी नदी संज्ञा होती है, लेकिन उनकी विकल्प से होती है, एक बार होती है, एक बार नहीं होती है। तो इस प्रकार से जहाँ पर होगी वहाँ पर रूप बदल जाएगा और जहाँ पर नहीं होगी वहाँ पर भिन्न रूप बनेगा। तो इस तरह से उन उन विभक्तियों में, उन उन वचनों में दो रूप बनेंगे। समझते हैं सूत्र को। कहते हैं गीति। गीति माने होता है ङित, ङो की इत संज्ञा हुई हो जहाँ पर उसे कहेंगे ङित। ठीक है, और ह्रस्वश्च, ह्रस्व माने ह्रस्व इकारांत और ह्रस्व उकारांत। तो ऐसे ह्रस्व इकारांत और ह्रस्व उकारांत स्त्रीलिंग शब्द जिनके बाद आने वाले प्रत्यय में ङो की इत संज्ञा हुई हो। अब मान लीजिए एक हम शब्द लेते हैं मति, और मति शब्द जो है स्त्रीलिंग शब्द है और यह एक ह्रस्व इकारांत शब्द है, और जब हम इसके रूप चलाएंगे सातों विभक्तियों में और तीनों वचनों में, तो इसके रूप की सिद्धि करने के लिए हमें कुछ प्रत्यय लगाने पड़ेंगे, स्वादि प्रत्यय। तो स्वादि प्रत्ययों में से कुछ प्रत्यय ऐसे हैं जो ङित हैं, जैसे ङे, ङसी, ङस, ङी, ये चार प्रत्यय ऐसे हैं जो जिनमें ङ की इत संज्ञा होती है। ठीक है, तो ये हो गए ङित। तो इन प्रत्ययों के परे होने पर मति में जो ह्रस्व ई है और यह नित्य स्त्रीलिंग शब्द भी है, तो इन चार प्रत्ययों के परे होने पर मति शब्द की नदी संज्ञा विकल्प से होगी। तो विकल्प से होगी तो वहाँ वहाँ पर मति के दो रूप बनेंगे। जैसे ङे है, ङे चतुर्थी एक वचन में बनता है, ठीक है, तो यहाँ पर गौ की संज्ञा होगी। तो यहाँ पर जब नदी संज्ञा होगी तो उस स्थिति में यहाँ पर रूप बनेगा मत्यई। और जब नदी संज्ञा नहीं होगी तो इसकी एक दूसरी संज्ञा होती है, उसके बारे में हम आगे पढ़ेंगे, वह संज्ञा है घी संज्ञा। तो उस वह संज्ञा होगी और उस घी संज्ञा होने के कारण रूप बनेगा मतये। तो चतुर्थी एक वचन में मति के दो रूप बन, दो रूप बनेंगे, मत्यई जो कि नदी संज्ञा होने के बाद बनेगा, और घी संज्ञा जब नदी संज्ञा नहीं होगी तो घी संज्ञा होने के कारण मतये, दो रूप बनेंगे। उसी प्रकार से पंचमी और षष्ठी के एक वचन में ngसी प्रत्यय आता है, ngसी और ngस, तो वो भी दोनों ङित प्रत्यय हैं, तो वहाँ पर भी दो दो रूप बनेंगे। ठीक है, मत्याह और मतेह, जब नदी संज्ञा होगी तो रूप बनेगा मत्याह, और जब नदी संज्ञा नहीं होगी तो घी संज्ञा मानकर रूप बनेगा मतेह। ठीक है, इसी प्रकार एक प्रत्यय और बचा जिसमें ङित हो, जो ङित है वो है सप्तमी एक वचन का ङी। ठीक है, तो जब इसकी नदी संज्ञा होगी ङित होने के पक्ष में तो वहाँ पर रूप बनेगा मत्याम, और जब नदी संज्ञा नहीं होगी तो घी संज्ञक होने के पक्ष में इसका रूप बनेगा मतौ। तो इन चार विभक्तियों में मति शब्द या फिर मति शब्द जैसे अन्य ह्रस्व इकारांत शब्द या इस तरह के कोई ह्रस्व उकारांत शब्द जो कि नित्य स्त्रीलिंग शब्द हैं, उनके विकल्प से ङिति ह्रस्वश्च सूत्र से नदी संज्ञा होगी। हमें ये याद रखना है कि चार ही सूत्र हैं जो नदी संज्ञा करते हैं। पहला सूत्र जो युस्त्राख्यो नदी है वो नित्य स्त्रीलिंग शब्दों की नित्य संज्ञा, नित्य नदी संज्ञा करता है, मतलब उसमें किसी प्रकार का कोई विकल्प नहीं है। लेकिन ने यंग वंग स्थानावस्त्री ये कुछ परिस्थितियों में उस नदी संज्ञा का निषेध कर देता है। फिर एक सूत्र आता है वामी, वो कहता है कि भले ही आप निषेध कर रहे हो लेकिन इन इन परिस्थितियों में षष्ठी बहुवचन का आम प्रत्यय पर होने के कारण वहाँ पर नदी संज्ञा विकल्प से प्राप्त हो सकती है। और फिर ये अंतिम सूत्र आता है ङिति ह्रस्वश्च, ये कहता है कि ह्रस्व इकारांत शब्द जो हैं या ह्रस्व उकारांत शब्द जो हैं उनकी भी नदी संज्ञा विकल्प से हो सकती है। शर्त यह है कि उनके बाद ङित प्रत्यय हो, जिसमें गौ की इत संज्ञा हुई हो ऐसा प्रत्यय हो। तो इस प्रकार से नदी संज्ञा प्रकरण समाप्त होता है।